अगर आपको नॉनवेज खाना है और बहुत ही नई नई डिश आप बनाकर खाने के शौकीन हैं तो आप आज इस रेसिपी को देखने के बाद इसे आप बार बार बना के खाएंगे। अगर आप एक ही तरह से चिकन बनाकर खाकर बोर हो गए हैं तो ये रेसिपी आपके लिए है। तो आज हम बनाने वाले हैं दही चिकन, एक बढ़िया सा ऑप्शन है ये चिकन का, और इसे आप लंच या डिनर में कभी भी बना के खा सकते हैं। बनाना बहुत ही आसान है और टेस्ट अगर आपको एक बार इसका स्वाद लग गया ना तो आप इसे ही बनाकर खाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे channel easy cooking with Neelu पर। तो यहाँ पे हमने ले लिया है एक किलो चिकन, जिसे हमने बहुत ही बढ़िया से साफ़ करके और धुल लिया है और इसमें पानी नहीं है। तो इसमें हमने अदरक लहसुन का पेस्ट दो चम्मच डाला है और एक कटोरी हम इसमें डाल रहे हैं दही। दही को हमने पहले अच्छे से फेंट लिया था। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, तीखा आप अपने अनुसार स्वाद के रख सकते हैं। दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हम डालते हैं इसमें हल्दी पाउडर, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। इन सबको अच्छे से मिलाने के बाद हम इसे आधा घंटा के लिए रख देते हैं रेस्ट पर। आप और अधिक समय तक के लिए भी रख सकते हैं। तो गैस पे हमने कढ़ाई चढ़ा दी थी और उसमें डाल दिया था सरसों का तेल। हमने सरसों का तेल एक चौथाई कप यूज किया है। अब इसमें कुछ खड़े मसाले जाएंगे। तो दो खड़ी लाल मिर्च डाले हैं, एक बड़ी इलायची, चार छोटी इलायची और चार से पाँच लौंग डाले हैं। तो इन सबको चटकने के देंगे और इसके बाद हमने यहाँ पाँच से छः प्याज लिया था, जिसे इस तरह स्लाइस में हमने कट कर लिया है। प्याज को डालने के बाद आपको गैस का फ्लेम मीडियम रखना है। प्याज को लाल होने तक हम भूज लेंगे। तो यहाँ पे प्याज हमारी अच्छी तरह से भुजा चुकी है, देखिए कलर चेंज हो गया है। तो अब इसमें डाल देते हैं चिकन। चिकन को डालने के बाद आपको बहुत ही अच्छी तरह से इसे मिलाना है और हाई फ्लेम पर कम से कम 10 मिनट के लिए पकने देंगे। 10 मिनट के बाद हम इसे कवर कर देते हैं। तो बहुत ही अच्छी तरह से मिलाएंगे। तो चिकन को बहुत ही अच्छे से मिलाइएगा ताकि मसाले अच्छी तरह से पक जाएं। अब इसे कवर करके हम 10 से 15 मिनट तक के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। तो 10 से 15 मिनट हो गया है और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम है। तो यहाँ देखिए चिकन में से तेल ऊपर आ गया है और बहुत सारा पानी इसमें से निकला है। तो इसी तरह से चिकन को पकने देते हैं और इसमें डाल देते हैं एक चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला। बस इतने ही मसालों में ये चिकन जो है दही चिकन बनकर तैयार हो जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आपने इस तरीके से एक बार बना के इसे खा लिया तो ये आपको बहुत पसंद आएगा और बार-बार आप यही बना के खाएंगे। तो अच्छी तरह से मिलाने के बाद अब इसमें डाल देते हैं गर्म पानी। आप ग्रेवी जितना रखना चाहें रख सकते हैं, कम या ज़्यादा, ये आपके ऊपर है। तो इसे हम मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट तक के लिए पकने देते हैं। अब इसे हम कवर करेंगे नहीं क्योंकि चिकन हमारा पक चुका है। चिकन को अगर आप बहुत देर तक पकाते हैं तो वो गल जाता है और उसका स्वाद अच्छा नहीं लगता है।
तो dahi chicken यहाँ बनकर तैयार हो गया है। लास्ट में इसमें डाल देते हैं कस्तूरी मेथी और धनिया के पत्ते। देखने में जितना ये देख रहा है टेस्टी, उतना ही खाने में लगता है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर एक बार हमारे तरीके से बना के खाइए और हमें कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपने कैसे बनाया और आपको कैसी लगी। हमारी वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिएगा ताकि वो भी हमारी वीडियो देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। प्यार और सपोर्ट हमारे चैनल को देते रहिएगा। तो हमने इसे इसी तरह से दिखा दिया है कढ़ाई में ही। तो गैस का फ्लेम बंद करते हैं और अब इसे चलते हैं नीचे उतार कर आपको दिखाते हैं। कलर इसका देखिए बहुत ही बढ़िया आया है और बहुत ही स्वादिष्ट ये बनकर तैयार हुआ था। तो आप ज़रूर बना के खाइए dahi chicken, बनाना बहुत आसान है। तो अगर आपको आज हमारी ये वीडियो पसंद आई हो और वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक करिएगा और हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा और इसी तरह प्यार और सपोर्ट देते रहिए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।